हैपी महास टेमी माई डियर फ्रेंज कैसी हो आप लोग सब और आप लोग सब फिनाल तो अभी सुबा का समय है सब लोग तेयार हो रहे हो और सब नया नया कपड़ा पेंगे पंडाल में जाओगे पुस्पान जली देओगे हाँ हाँ मैं भी वही कर रही हूँ देखो पहले घर पे ममी सजाई है कितना सुन्दर प्यारा से और वो देखो दुरगा मा मेरा घर का दुरगा मा को पहले हम पुझा कर लेते हैं ममी कर लेते हैं और भोग लगा लिए है और देखो यहाँ में वो वाला जो तो वही सब कर रहे थे गाइस और सुबा से जल्दी जल्दी से मतलब उट करके नास्ता बना लिए रोटी और स्वैविड का सब्ची और यहां देखो आधी कर रहा है आधी भी तयार हो गया यह वाले ड्रेस करी तो आपको दिखाए थे तो आजी का दिन पहना दिए और सारी तो आपको हम नहीं दिखाए थे क्योंकि ना यह ना परस हो ही मेरा हजबन खरिद के लाए और मेरे को पता भी नहीं था तो इसलिए खरिद के लाए और सेम सारी मेरा सास मा को भी दिए है और मेरा ममी के लिए भी सारी लिखिया है तो चलिए दिखाते हैं कैसा सारी लि पताना और अभी जस्ट नहाद हुआ करके सब कुछ फ्रेश रोशा करके पहने हैं आधी देखो कितना पतमाशी कर रहा है इसका थोड़ा टॉप मतलब टी शर्ट थोड़ा ज्यादा बड़ा हो गया यह देखो मेरा ममी को सिंपल सा है यह सारी रेकिया है तो कैसा लग रहा है अंधीय अच्छा लग रहा है मिरो तो अच्छा लग रहा है क्यूंकि ममी को पिंक सारी चाहिए थी और और ऑंपींक क्या हूं तो आज ममी भी जाएगी पुसपांजली देगी ममी बोली हम तो घर में पूजा कर लिये हैं तो पुसपांजली शून के आते हैं तो हम लोग चलते हैं अभी निकलते हैं और एक ठोना दो टो रिल्स बनाए हैं मगर एक डिलिट हो गिया है और एक है तो चलिए बहुत ज़्यादा पसीना हो रहा है क्योंकि ना सुबा सुबा नाहा लेना है तो इसलिए तो यह देखो यहाँ पर मंडप में आ गए और जैसे हम वीडियो बनाने लागे आदी देखो कहां चल गिया है मतलब आदी को खोस्ते खोस्ते ना यह देखो मिला है यहाँ पर गारी देखने आया था और यहाँ देखो मादुर्गा को और कितना सुन्दर प्यारा सा मुह है ना मादुर्गा का और सब को इंतजार कर रहा है बस पुस्पाजली का यहाँ पर बहुत पंचायती है गाइस सामने वाला कलब है दुर्गा मंडप है यहां तो यहां पे ना सब कोई भोग का था भोग का नहीं मतलब प्रसादी का थाली दिये है तो हम लोग ना नहीं दिये इस बार हम लोग चंदा कटवा लिये थे और नहीं दिये हैं हम लोग घर में ही फूजा कर लिये और यहां पे बहुत लेट है देख देखे ममी बैची है ममी पता नहीं कब घर जाएगी ममी बूली हम चल जाएगी तो हस्बेंड और हम मिलके चले आए परसूरी मतलब हम लोग का फ्लेट का बगल में वहां पे सबजी मार्केट है वहां का अंदर मेरा बॉपा जल्दी फूजा होता है तो हम लोग गये तो लेकिन लास्ट नहीं है थोड़ा और बाकी है तो देखो कितना जल्दी हो गया साड़ी 11 बजे का अंदर न सब कुछ हो गया और बॉहां पे चालू होगा साड़े बारा एक तक तो हम लोग कुश्वांजली किये सब कुछ अच्छा से हो गया उसके बाद इतनी लेकर घर गये थे फ्लैट वहां से फिर आ गये तो आज का दिन ऐसा रहा